आज ही doubtnet आप डाउनलोड करें doubtnet पर होगा अब आपके सभी maths, chemistry, physics और biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ हमारे पास एक सवाल है जहां पर बोल रहा है कि a particle of mass m moves with velocity u1 is equal to 20 meter per second towards a wall that is moving with velocity u2 is equal to 5 meter per second मतलब बोल रहा है कि हमारे पास एक particle है जिसका mass कितना है? m है तो यह move कर रहा है with a velocity u1 is equal to कितना है? 20 meter per second towards a wall एक wall की तरफ जो move कर रहा है with velocity u2 is equal to कितना है अपना? 5 meter per second तो बोल रहा है कि if the particle collides with the wall without losing its energy मतलब अगर यह particle इस wall के साथ collide कर रहा है without losing its energy तो बोल रहा है कि find the speed of the particle just after collision मतलब just after collision इस particle के speed कितनी होगी अगर यह इस wall से collide कर रहा है without losing its energy तो जैसे कि हम देख सकते हैं आप पे अगर यह energy lose नहीं कर रहा है तो हम कह सकते हैं कि E is equal to 1 मतलब perfectly elastic collision हो रहा है अपना क्योंकि कोई energy में loss हमारा नहीं हो रहा है तो हम देखते हैं इस question को कैसे करेंगे तो सबसे पहले हम मान लेते हैं कि यह जो wall है मतलब after collision हम मान लेते हैं कि यह जो wall है और यह जो particle है इनकी speeds हम कुछ मान लेते हैं तो जैसे कि हम देख सकते हैं कि यह जो particle है हम मान लेते हैं कि after collision इसकी speed हो गई है V1 और इस wall के speed कितनी होगी सेम रहेगी क्योंकि यह wall है जिसका mass बहुत बड़ा है तो इसकी जो speed है वो कितनी रहेगी अपनी U2 रहेगी तो हम जानते हैं क्या जानते हैं हम जानते हैं E इस equal to क्या होता है E होता है हमारा velocity of क्या separation upon velocity of approach यह अपन जानते हैं तो velocity of separation कितना है V1 minus U2 और velocity of approach कितना है U1 plus U2 और हम जानते हैं यह अपना कितना है यह अपना है 1 यानि कि हम कह सकते हैं कि V1 minus U2 is equal to U1 plus U2 यानि कि जो V1 है जो हमको find out करना है that is particle की velocity just after collision वो क्या हो जाएगी V1 is equal to क्या हो जाएगा अपना U1 plus 2 U2 यानि कि कितना U1 कितना है अपना 2 U2, U2 कितना है 5 यानि कि 2 into 5 that is 10 मतलब कितना 30 meter per second यानि कि speed of the particle just after collision कितना है अपना 30 meter per second तो यह है इस question का answer Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करे doubtnet आप या WhatsApp कीजिए अपने doubts 8444 चार्सो पर कि अपने कि अपने कि अपने कि अपने